प्रीकार दोसों, आप शृबी का बहुत बहुत श्वागत थे। दोसों, आज दोपर के तीन बजे शी आप शिवी के जुनकाल में होने वाले हैं बहुत बढ़ा बदलाव। ज्या दोसों, आप शिवी को बता दे। कि यश में आपको एक एशा वेक्ती है जो बहुत ही बड़ा धोका देने वाला है जे दोसों और अब वक्त आ गया है इन्से शावधन हो जाने का जे दोसों आज कई है वीडियो आप शिवे के लिए बहुत ही ज़्यादा महत पुन होंगी और आपके भुष के लिए बहुत ह दोसों इन्हें बिल्कुल ही मिश्णा करें और थोड़ा शर्माई निकाल कर इस वीडियो को शुरूश लेकर अंत तक जरू दिखेगा जे दोसों कि दोसों एशाद दुश्मन है जो कि आपकी जुनकाल में आपको कहीं के नहीं चुड़ेंगे जे दोसों और बगमान श्र दोस्रेश में उनका स्वभावा नहीं वड़लता तो दोस्तों रहते हो जाईए शावधान क्योंकि इस दुश्मन ने आपको कई में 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 UH कितनी मेहनत किया है कितनी इशारी शमेश्याओं का आपने शामना क्या है और अपने जुनकाल में इतनी खुशियां हासिल की है लेकिन दोस्टों अगर आप इन से अपनी खुशियों को नहीं बचा पाएंगे तो दोस्टों ये आपकी शब से बड़ी बेवकूपी होगी जी दोस्टों हम आप शुबी को बता दें कि शमें रहते इस इंसान से आप अपने आपको बचा ले या फिर अपने जुनकाल से इस इंसान को निकाल दें दोस्टों दोनों में ही आपकी ही बलाई है आपकी जुनकाल की आपके घर परिवार की ही बलाई है दोसों हम आप शुपी को बता है कि आखिर कब तक आप पुने जुनकाल में इतने शारी दुखों को जिलते रहेंगे आपको भी तो जीने का दिकार है दोसों हम आप शुपी को बता है कि आपके अमन बहुती श्वक्चर शाफ रहता है आप हमेशा चाहते हैं कि किसी से भी न हैं जो हएं जयुवाइब और चाल से वह भूस्त रहने सांतल और पती पहलु आपधि को सब् людям को आप अपनी जौनकाल से निकाल देना है जहें सो दोस्तों आज कि इस वीडियो को आप बिल्कूल ही मिचना करें और दोसनों सुरूराइबाब तक जरूर देखिएगा कि वीडियो में हम आप शुभी को पर शुभी महत्मुन जान करें देंगे कि केश्य आप इश्व्यक्ति को अपने जुनकाल से निकाल सकते हैं कि आप इनकी पहचान कर सकते हैं कि आखिर या विक्ति कौन है आखिर क्यों एशा कर रहा है या क्या चाह बनाए गए हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर रंत तक देखिएगा उस्जी पहले दोस्तों जो भी भगवान भूलेनात के शच्चे भगत इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्रुलाइक जरू करें और कमेंड बोक्ष में भगतों शिया बात कहते हैं कि शिकायत बंद करो अपनी तरफ देखो और जहां जहां तुम्हें दुख पैदा होता है खोजो गौर से तुम्हारे भीतर ही उसकी कारण मिलेंगे उन कारणों को छोड़ दो क्योंकि जिनसे दुख पैदा होता है उन कारणों को किये जाने का प्रयोजन क्या है जिनसे इस तुरुपत जहर के फल लगते हो उन बीजों को तुम क्यों बोते हो और दोस्तों आप भी अपने जिनकाल में इशा कर रहे हैं जो व्यक्ति आपको लगता है कि यह आपके शत्रू है यह आप शिया अच्छा होई निशक था फिर भी दोस्तों आप उनसे बात क्यों करते हैं आज यह अपने इनकाल से निकालते क्योंकि आगे चलकर भी आपको दोखाई देंगे जिया दोस्तों तो दोस्तों बगवान बोलेनात का यह ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और इनके 만श्बत मैं डाल देती है प्यार देने शिबेटा विगड़े भेट देने शिक नारी लोब देने शेनोकर विगड़े दोकम का देने शें के दूसे गुलमिले तो गुरू बनाऊ चित मिले तो चेला मन मिले तो मित्र बनाऊ वर्ना रहो अकेלה जितوس सबसे प्हொले दोस्तों आपको बता दें कि आप अपने जुनकाल में बहुत ही श्रपल इंसान बनने कीृ स्जडरief जो भी आपके मन में आते हैं दोस्तों आप इसाथ जोगी आपके शौगेशमन्दी है जो भी आपके पास चाते हैं जो भी आपके दिल के करीब हैं दोसों आप भी कुर्ण नियुक्ते में ऑने जूण काल में के बारे में शौभी को बता देते हैं तो दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह आपकी गलती है और इन्हीं के कारण दोस्तों आप शबी की जिवनकाल में जो भी शमस्याएं आ रही है यहीं से शुरुआत होती है जिए दोस्तों आपको बता दें कि शब्से पहले व्यक्ति आपके बारे में जानता है कि आप क तो को शमी शमी पर नजरनदाज करते आ रहे हैं। दोस्तों याद किजिए कि पिछले शुमेंटराल में भी आपके जिवनकाल में एशिक कई लोग आए हैं। जो की आपके शाहत रहकर आपको धुका दिये हैं। और कोई एशा भी लोग है कि दोस्तों धोका देने के बाद आपसे मिलने के यह बहुत ही प्रकार के कारी भी किये हैं आपके शामने अच्छे बनने के कारी भी करते हैं और दोस्तों फिर आप अपने दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोस्तों यह आपकी सबसे बड़ी गलती होगी कि दोस्तों जो इंसान जे साथ था वह सब्सक्राइब आप उन पर यकीन करें आपको अपने जोनकाल में इन बातों का याद रखना है कि जो भी इनसान को कभी भी धोखा कभी भी आपको चल किये तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बार पहचान करना है और उनसे दोस्तों आपको दूर जाना है जैसे दोस्तों आप उनको अपने जुनकाल में निकाल सकते हैं और दोस्तों यही ऐसे लोग होते हैं जो आपके शाथ रहकर आपके उपर चल करते ह तो कि आपके आपके उनकाल में अपको नुक्षान होते हैं तो уждोस्तों को अपने इन बातों का ध्यान रकना है गलतियों को बिलकुल नहीं करना है ऍंधी दोस्तों आपके लिए ऐसी बात हैं जो कि आपके लिए शट्टिक एठील कोई भी इंसान जब आप शे कुछ रुपिया मांगता है जिए दोस्तों कोई भी इंसान इमोशनल होकर आप शे कोरिकार करने के लिए कहता है तो दोस्तों आप उन्हें बिल्कुल भी ना नहीं कह पाते हैं दोस्तों यह आपकी जोनकी शबसे बड़े गिलती है तो दोस्तों आपको अपने यूनकाल में बातों का ध्यान लगना है जब भी कोई इंसान अपने दुख लेकर आपके पास आ जाते हैं तो दोस्तों उन्हें ना करने की हिमद आपके अंदर नहीं होती है लेकिन दोस्तों आप उनके पीछे की बात को ज्छान भी नहीं करतें दोस्तों करिबारे शे ही लोग हैं जो कि आपको दोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों सब उनको आप पेशे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दूनों के बाद आप देखते हैं कि दोस्तों आप उनकी नजरों में बुरी बन चुकी है जे दोस्तों तो दोस्तों आपको अपने युनकाल म जल्दी आपर ना करें तो दोस्तों आज के इस दौर में पेशा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ बहुत ही बुरा भी है जे दोस्तों जहां पेशे हमारी जोनकी जबिक जाएं पूरी करती है वहीं दोस्तों दुसरी और अगर हम किसी को पेशे देते हैं तो दोस्तों हम चाहे कितना भी अच्छा कारी क्यों न कर रहे हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं वह हमसे नजरे चुराने लगते हैं जितना आप पहले बात करते थे दोस्तों पीछे आप बात करना कम कर देते हैं तो दोसों एशी जीवन की हालात हो जाती है तो दोसों आप इन बातों का अंदर रखें अगर आप दोसों इन में कोई भी कारी करते हैं तो दोसों वह अफिक्ति आपके लिए कुछ गलत कारी करते हैं तो दोस्तों आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है कि अपने जुनकाल में कोई भी करीबी लोगों शुप पेशे की लेंदेन बिल्कुल भी नहीं करनी है जो दोस्तों जहां तक हो शुगे आप शमय उन्हें दिर्शक्ति हैं यह आप लिए बहुत ही अच्छी होगी और दोस्तों पेशे को लेंदेन में आप बिल्कुल ही ना पड़े तो दोस्तों इन बातों को आप अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि दोस्तों ऐसे ही गलतियां होती है जो कि आपके जुनकाल में आप करते हैं और दोस्तों आगे चल कर वह गलती विशार रूप धारन करके आपके जुनकाल में कई परकार के शमच्याओं का कारण बनते ह जे दोसों और यही लोग आगे चल कर आप deber करने हैं तो कि इसन बातों करणाना है विस्ठी सबस्कैन करते हैं उसक्राइब को पूस्षल आपको पता दें है। आपकी जुनकाल में जो पढ़ें नौई कारियों को करें इसको परांद दोस्तों आपको बता दें कि जिन लोगों ने आपको पर चल किया है उनको पर आप अब अब बिश्वाद बिल्कुल ना करें और दोस्तों आने वाले जूनकाल में जितना होश के उन्से कम भात करने की प्रयाश करें इनसे दो दोस्तों आपको अच्छी उनकाल में अच्छी उपलग धी इनसे प्राक्त होगा तो बात करते हैं कि शत्रु को अपनी जुनकाल से हमेशा के लिए मीटा देने के लिए आपको कौन शी उपाय को और कौन शी मंत्रों का जाब करना शाहिए दोस्तों सबसे पहले बहुत ही आश मंत्र है दोसों संकुटों के निदान करने वाले शत्रों से बचाने वाले संकट मोचन जय हनुमान जय दोस्तों आपको नित्ति दिन आपको भगवान हरुमान जी का इन मंत्रों का जाब करना है संकट मोचन जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान किरपा करो है महाबली ह मन्त्र है जो कि और श्रवी के छूट करने लिए जब आपके उसे ख्याल आने लगे कि आपके अपर शंकाट आने वाला है मन्त्रों का जाब अब पर बेली करें शत्रू भी कम होंगे और सो अब वीडियो को बहुत पर पशण नाया है तो दोसों बिडियो को लाइक और चैनल पर नहीं है था